नमस्वार तो मैंने तिन और स्वागत आपको मेरी चैनल टेक ने तिन पर दोस्तों आज की वीडियो में हम HDFC बैंक दे रिजिरी एक क्रेडिट कार्ड के बारे में बात करने हो ले हैं आज वीडियो में आपको बताँगा इसकी जॉइनिंग एन्योल फीस क्या है इसके बेफिट्स क्या है इसके फीचर्स क्या है तो दोस्तों आप नवे हों के चैनल पर चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए साथ साथ बेल नोटिफिक्शन आइकन पर प्रेस कर लिए ताकि आ आप एड भी कर सकते हो तो मानके चलिए आप किसी रिस्तेदार के साथ या वाइप के साथ जाए रहे हो तो यहां पर इसका फाइदा आप उटा सकते हो बट यहां पर टामय कंडिशन ही है दोस्तों की इनकी पार्टनर कंपनी है जो की लांज प्रोवाइड करती है आपको यहां पर तो है तो यहां पर यहां पर करते हो यहां पर 12 के ऊपर जो लॉट पर तो फिर आपको यहां पर 22 रूपे चार्ट यहां पर कटेगा आपके काड से दूस्तों यहां पर देखें reward points काफी यह दे रहे देखें तो आप अपने कार्ट से पूरे साल में 5 लाग रुपे खर्च देते हो तो आपको यहां पर 10,000 reward points दिये जाएंगे इसके लाव ज़िए आप 8 लाग खर्च करते हो तो आपको 15,000 reward points मिल जाएंगे तो जो normal person होते वो शाहिद इतना पैसा खर्च करेगे कुछ-कुछ लोग होंगे जो इतना पैसा खर्च करते भी होंगे तो basically यह जो feature इन्हों ने दिया है basically जो normal लोग उनके लिए तो बिल्कुल भी नहीं है इसके लगा दोस्तों आपको इस card पे fuel sarchage waiver भी मिल जाएगा और आपको कुछ भी हो जाता है तो आपको यहाँ पर दिखे एक करोड का यहाँ पर इंसुरंस इन्होंने दिया है means accidental air cover दिया है इसके लगा यह आप कई विदेश चले जाते हो आप इमर्जनसी आपको हो जाती है कुछ तब्बद आपकी खराब हो जाती है तो hospitalization का भी खर्चा यह 15,000,000 तक यहाँ पर आपको मिल जाता है और lost card liability आपको दे रहा है यह 9,000,000 रुपीज तक की means आपका card हो जाता है कई पे भी तो आप इन्हें phone कर सकते हो और दोसे most important feature यहाँ पर आपको renewal fee map करवानी है तो यहाँ आप साल वर में 3,000,000 रुपे खर्च कर दे तो आपकी यहाँ पर renewal fee हो भी यहाँ पर map हो जाएगी इसके लोग दोस्तों देखिए यहाँ आप normal खर्चा करते हो तो आपको यहाँ पर reward points भी मिलते है देखिए तो 1,500 रुपे आपको चार reward points आपको यहाँ पर मिलेंगे और reward point की value जो है यहाँ अलग अलग होती है देखिए कुछ जगा पर 20 पैसा है कुछ जगा पर 50 पैसा है smart buy करके उसके तुरू यहाँ आप flight book करते हो next क्योंकि यह credit card flight जो frequently travel करते हो उनके लिए है तो यहाँ आप next flight book करते हो और reward point का use करते हो तो आपको देखिए यहाँ पर 50 पैसी की value मिल रही है एक reward point की तो यह best है तो जो सारे जो points है मैं यहाँ पर cover कर लिया है यहाँ आपको व